इस वीडियो में मैं आपको बताने वाल ऑफ्रेंड्स के अगर आपको अपने पोको के मालफून में एक सेटिंग देखने हुआ रहा है So Carrier When Device Is Locked तो यह सेटिंग क्या होता है, इसका क्या यूज है, Enable Disable करने से क्या होता है, मैं आपको बता देता हूँ तो चलिए ज़ादस में लेते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं बड़ो से पहले अगर आप मेरी यूट्योग चैनल पर नए हैं चैनल को सस्क्राइब करके पासवाले नोटिफिकेशन वेल को दवाकर all के उप्सन पर जरूर क्लिक करिएगा चलिए वीडियो को बॉकों मॉइल फोन के सेटिंञ्स में जाएंगे फिर यहां पर सेटिंग में आकर नीचाहिए तो एक आपको ऐका प्सश्राइगा डिस्पले का आप この प्र उत्रिय न्हीं जाएंगे तो आपको एक आपOOOO सेटिंग में अपने चाहिए तो इसंतिक्छी अगा की हमारा मुबाIL का स्क्रिंध लोक हो आपको दिखसकते हं कि हमारे फोन में जय स्क्रिंध लॉकशने पर आपको जो भी relevant होता है वह यहां ऊपर वह यहां देखियो उपर आपको ऐसे मतों करता रहता है जैसे मेरा जीओ के जो है enable होता है तब और दोस्तों जब आप उस setting को disable कर देंगे जैसे देखिए आप मैं उस setting को disable कर देता हूं तो हम यहाँ पर जाते हैं display उसके बाद फिर नीचा कर हम यह control center notification पर click करेंगे और आप यहाँ से setting को बंद कर देंगे तो जब आप इस setting को बंद कर देंगे तो दोस्तों इससे क्या होगा कि दोस्तों screen lock रहने पर पहले जो आपको यहाँ पर उस sim का name दिखाया जाता था